हमारी चैनल GYAN vishesh को सब्सक्राइब करो और सबसे पहले वीडियो देखने के लिए बेल आइकन दबाइए। नमस्कार दोस्तों, GYAN vishesh चैनल में आपका स्वागत है। हम हाजिर हैं फिर एक नई जानकारी के साथ। दोस्तों, आँख का पौधा तो आपने अवश्य ही देखा होगा। इस पौधे को सुंदर बैंगनी रंग के पुष्प लगते हैं और बड़े बड़े पत्ते होते हैं। दोस्तों, इस पौधे को आपने अवश्य ही पहचान लिया होगा। तो दोस्तों, आज हम आँख के फायदे के बारे में बात करेंगे। यह पौधा बारह मास हरा भरा रहता है। इसे आँख, आंकड़ा और मदार भी कहा जाता है। आमतौर पर आँख का पौधा जहरीला होता है, लेकिन आयुर्वेद के उपचार में इसका प्रयोग किया जाता है। यह पौधा दस्तावर होता है। आयुर्वेद में इस पौधे का उपयोग बवासीर, खांसी, गुल्म और प्लीहा की वृद्धि में उपयोग में लिया जाता है। यह पौधा चार से बारह फुट तक ऊंचा होता है और सीधा बढ़ता है। यह झाड़ी रूप होता है और सर्वत्र पाया जाता है। तो दोस्तों, आज हम आँख के फायदे के बारे में ही बात करेंगे। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले हमारी आपसे एक गुजारिश है, आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब करें और अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो दोस्तों, आइए जानते हैं इसके फायदे के बारे में विस्तार से। दोस्तों, अगर बार बार उल्टी हो रही हो तो ऐसे में आँख के मूल की शुष्क छाल को समान मात्रा में अदरक के रस के साथ पीसकर छोटी छोटी एक सौ पच्चीस मिलीग्राम की मात्रा में गोलियां बनाकर सुखा ले। अब इस एक गोली को शहद के साथ मिलाकर उल्टी होने पर पीने से उल्टी तुरंत बंद हो जाती है। जोड़ों के दर्द की समस्या होने पर आँख की पत्तियों को पानी में मिलाए बिना पीस ले। अब इसका गाढ़ा लेप तैयार करके थोड़ा नमक मिलाकर दर्द वाले स्थान पर लगाए। इसके ऊपर एक पत्ता हल्का गर्म करके बांध दे। इस प्रकार तीन दिनों तक लगातार करते रहने से जोड़ों की सूजन दूर होती है और जोड़ों के दर्द में काफ़ी फायदा होता है। इसके अलावा हम आपको बता दें कि आँख का एक पत्ता लेकर इसकी सतह पर सरसों का तेल चुपड़कर धीमी आंच पर इसे सेके। अब इस गर्म हुए पत्ते को सूजन वाले स्थान पर लगाए और बांध दे। इससे सूजन भी जल्दी से उतर जाती है। यह बवासीर के मस्सों में भी लाभकारी होता है। इसके लिए हल्दी पाउडर के साथ इसका दूध मिलाकर एक लेप बनाए। इस लेप को बवासीर के मस्सों पर तीन से चार दिनों तक लगाते रहने से मस्से झड़कर खत्म हो जाते हैं। हालांकि जलन बहुत होती है। इसके अलावा यह डायबिटीज़ में भी काफ़ी लाभकारी होता है। डायबिटीज़ में आँख के पत्तों को तलवों के नीचे रखकर ऊपर मोजा पहन ले।
रात में इस पत्ते को निकालकर सुबह में दूसरा पत्ता पहन ले। ऐसा लगातार कुछ दिनों तक करते रहने से शुगर कंट्रोल में हो जाता है। दोस्तों, हम आपको बता दें, जहां इसके इतने सारे फायदे हैं वहीं इसकी कुछ सावधानियां भी है। इसका आंतरिक सेवन करने से ज़्यादातर बचे। इसका अधिक मात्रा में सेवन करने से उल्टी और दस्त होकर आदमी बेहोश हो जाता है। इसके साथ ही इसका उपयोग करते वक्त आंखों को इसके दूध से जरूर बचाना चाहिए। इसका दूध जहरीला होता है, आंखों में जाने से यह आंखों को नुकसान पहुंचाता है। तो दोस्तों, ये थी आंख की महत्वपूर्ण जानकारी। वीडियो पसंद आने पर लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं अगले वीडियो में फिर एक नई जानकारी के साथ।